रेप पीड़िता को हुई डिलीवरी और डिलीवरी के बाद हॉस्पिटल से हो गया बच्चा चोरी। यह सनसनीखेज मामला उज्जैन जिले का है। उज्जैन के आरडी गार्डी मेडिकल कॉलेज में यह घटना हुई। दरअसल देवास के बागली में एक युवती रेप का शिकार हुई थी। न्यायालय के आदेश के बाद उसे आरडी गार्डी मेडिकल कॉलेज में एडमिट कराया गया था। यहां उसने एक स्वस्थ बच्चे को जन्म दिया। बच्चे को जन्म देने के बाद बच्चा अचानक से हॉस्पिटल से गायब हो गया। पुलिस को सूचना दी गई। पुलिस ने हॉस्पिटल के सीसीटीवी कैमरे खंगाले तो कैमरे बंद मिले। अब पुलिस ने इस मामले में केस दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।
ये लड़की न्यायालय के आदेश से बालिका सुधार गृह उज्जैन में रखी गई थी। अपने माता पिता के साथ नहीं जाना चाहती थी। जब डिलीवरी हो गई यहाँ पे तो तीन दिन बाद इसके माता पिता मिलने के लिए आए थे यहाँ पे। तो कल रात में उसकी माँ और बालिका सुधार गृह की एक अटेंडर राधा वर्मा यहाँ पे रात में रुकी थी। सुबह चार बजे के लगभग इनका बच्चा गुम हो गया, जिसकी सूचना मिलने पर हम लोग भी आए हैं यहाँ पे और जांच पड़ताल कर रहे हैं।
सर यहाँ पर हॉस्पिटल में सिक्योरिटी की आपने जांच की किस तरह की आपको निमित्ताएं मिली क्या यहाँ पर दिखने में आ रहा है?
सिक्योरिटी के नाम पर यहाँ पे कोई सीसीटीवी वगैरह नहीं है और जो सिस्टम लगे हुए हैं वो इतना काम भी नहीं कर रहे हैं, पूर्ण रूप से बंद है। विगत दो सालों से यहाँ पे सीसीटीवी सुरक्षा पूरी तरह से ठप है और व्यक्तिगत सुरक्षा के रूप में भी केवल मेन गेट के ऊपर एक अटेंडर रहता है और उसे भी कोई जानकारी नहीं है और अस्पताल में आने जाने के कई रास्ते हैं जहाँ से कोई व्यक्ति आना जाना कर सकता है।
जी।
फिर भी हम लोग प्रयास कर रहे हैं कि बच्चा हमको मिल जाए शीघ्र से शीघ्र।
सर प्राथमिक स्तर की जांच करें तो किस प्रकार से सर किन किन पे शक जताया जा रहा है और किन को क्या हुआ था
तो हमारे बाजू में एक बेड था, एक महिला थी, उसको लड़की हुई थी।
जी। हम्म।
तो जैसे ये बच्चे को हमने सुलाया है दूध पिलवा के और थोड़ी देर बाद वो बच्चा रोने लग गया।
जी।
तो हमने बोला कि ये इसको चुप करा बोले तो उनके वो तीन महिलाएं थी उनके साथ तो उसकी जो माँ थी बच्चे की उसने मेरे को बताया कि इसको टीका लगा है, जो जन्मजात का टीका लगता है इसी कारण। एक डेढ़ घंटे तक वो बच्चा रोया। तो हम यही समझ रहे हैं कि इसका बच्चा रोया है। और वो महिलाएं भी जग रही थी, वो भी जग रही थी। तो हम ऐसे साल ओढ़ के लेटे हुए थे। फिर चार चार बजे के दौरान करीब मैं उठी और मैंने उस लड़की को बोला कि बेटा तू उठ के बच्चे को दूध पिला दे अपने बच्चे को, क्योंकि हम लोगों को ड्यूटी रहती है बच्चों को दूध पिलवाना, माँ को याद दिलाना।
जी जी।
तो मैं बच्चे के पास गई और वो माँ उठ के बैठी है तो फिर मैंने उसका वो कम्बल हटा के देखा तो वहाँ बच्चा नहीं था सर।
जी।
तो मैंने उससे पूछा कि बच्चा कहाँ है? तो बोलती मारे कहीं मालूम।